Hello everyone, welcome to Learning Spot by Mehak. So today we are going to cover our topic History of Banking in India. ये बेसिकली हमारा जो टॉपिक है banking and Insurance से रिलेटेड है। Banking and Insurance हमारा B.Com, BBA, M.Com, MBA ये आ, सारी कोर्सेज में हमारा ये सब्जेक्ट होता है, ठीक है। Plus UGC NET commerce paper 2 में भी banking and Insurance सब्जेक्ट है, उसके लिए भी ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। तो करते हैं स्टार्ट। उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो please subscribe my channel Learning Spot by Mehak. So banking and insurance एक तरह से अगर हम बात करें, banking and Insurance में दो तरह का हमारा जो डाटा होता है, ठीक है, दो तरह का। पहला होता है हमारा स्टैटिक पोर्शन। स्टैटिक मतलब जो Historical Background है, जो चेंज नहीं होता, ठीक है, जिसे हम चेंज नहीं कर सकते। जो हिस्ट्री है बैंकिंग सेक्टर की वो वैसी रहेगी, हमें वैसे ही फैक्ट्स डाटास को क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा हमारा पोर्शन होता है डायनामिक, ठीक है। डायनामिक पोर्शन में एक तरह से हमारा जो पॉलिसीज रेट्स आती हैं, जो जिसमें डेट बाय डे अपडेशंस आती हैं, ठीक है, ईयरली बेसिस पे, बाय मंथली बेसिस पे अपडेशंस आती हैं, जो डाटा चेंज होता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस banking and Insurance के पोर्शन में हम दोनों तरह का डाटा जो है वो स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम स्टडी करेंगे जो स्टैटिक पोर्शन है, Historical Background जो है बैंकिंग सेक्टर का, उसे स्टडी करेंगे कि उसमें मतलब क्या फैक्ट्स है, बैंकिंग सेक्टर का हिस्ट्री क्या रहा है, ठीक है। तो बेसिकली हमारा जो मॉडर्न बैंकिंग है, ठीक है, मॉडर्न बैंकिंग एक तरह से ओरिजिनेट हुआ इंडिया में लेट एटीन्थ सेंचुरी में, ठीक है, जहां पे आपको पता है उस एटीन्थ सेंचुरी में मुगल एम्पायर का कंट्रोल रहता था, ठीक है। तो एक तरह से जब मुगल एम्पायर ने अपना कंट्रोल जो है लॉस किया, तो वहां पे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक तरह से एस्टेब्लिश होना शुरू किया, ठीक है। जैसे जैसे पावर स्ट्रक्चर चेंज हुआ, ठीक है, वॉर्स हुए, तो वहां पे इंडिजीनियस बैंकर्स जो हैं, इंडिजीनियस बैंकर्स ज्यादा बढ़ने लगे। इंडिजीनियस बैंकर्स मतलब जो हमारे गुजरातीज होते थे, मारवाड़ीज होते थे, ये लोगों को प्राइवेट लोन्स वगैरह देते थे, ठीक है, ब्याज पे पैसे देते थे एक तरह से, ठीक है। और वहां पे वो हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो चार्ज करते थे लोगों से, जिनको भी जरूरत होती थी वो लोन्स वगैरह ऐसे ही देते थे। कोई एक प्रॉपर सिस्टम नहीं होता था, जैसे जो लोग जानते थे एक दूसरे को और वहीं पे जो ज्यादा जिनके पास पैसा होता था, ठीक है, वो एक तरह से ऐसा काम करते थे इंडिजीनियस बैंकर्स की तरह, ठीक है।
तो एक तरह से उस टाइम पे लार्ज फाइनेंस जो है इंडिया का, वो एक तरह से उनके हाथ में ही होता था। एक तरह से एजेंसी हाउसेस हम उन्हें बोल सकते हैं इंडिजीनियस बैंकर्स को, ठीक है। ये एक तरह से उस टाइम पे जब पावर स्ट्रक्चर पूरा चेंज हुआ, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक तरह से जब स्टार्ट किया, तो वहां पे बहुत सारे एजेंसी हाउसेस एस्टेब्लिश हुए, ठीक है। अगर हम बात करें फर्स्ट बैंक ऑफ इंडिया का, मतलब कि इंडिया में पहला बैंक कौन सा रहा है, तो आपने याद रखना है बैंक ऑफ हिंदुस्तान, ठीक है। ये एस्टेब्लिश एक तरह से किया गया था by agency house Alexander and company ने, ठीक है। 1770 में ये एस्टेब्लिश हुआ था बैंक ऑफ हिंदुस्तान, जो कि लिक्विडेट हो गया था 1829 और 32 के पीरियड के बीच में ये लिक्विडेट हो गया था, मतलब ये बैंक बंद हो गया था, ठीक है। और उसके बाद दूसरा जनरल बैंक ऑफ इंडिया जो एस्टेब्लिश हुआ था 1786 में, जो फेल हो गया था पांच सालों में ही, ठीक है, 1791 में। तो ये आपने एक तरह से याद रखना है, ठीक है। बैंक ऑफ हिंदुस्तान जो है पहला बैंक था इंडिया में जो अलेक्जेंडर एंड कंपनी ने एस्टेब्लिश किया था 1770 में, जो लिक्विडेट हो गया था 1829 और 32 के बीच में। उसके बाद जनरल बैंक ऑफ इंडिया आया जो एस्टेब्लिश हुआ 1786 में, जो फेल हो गया 1791 में। अभी उसके बाद आपको पता है इस टाइम पे ब्रिटिशर्स आ गए थे इंडिया में, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है। और वहां उस टाइम पे ब्रिटिशर्स का ही राज होता था। तो उस टाइम पे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने तीन बैंक एस्टेब्लिश किए, जिसे हम प्रेसिडेंसी बैंक के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, याद रखना है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने तीन बैंक एस्टेब्लिश किए थे, जिसे हम प्रेसिडेंसी बैंक्स बोलते हैं, प्रेसिडेंशियल बैंक्स, ठीक है। फर्स्ट है बैंक ऑफ कोलकाता, जो एटीन सिक्स में एस्टेब्लिश हुआ, जिसका नेम एटीन नाइन में चेंज होके बैंक ऑफ बंगाल हो गया था। उसके बाद दूसरा बैंक है बैंक ऑफ बॉम्बे, जो एस्टेब्लिश हुआ 1840 में। बैंक ऑफ मद्रास जो एस्टेब्लिश हुआ 1843 में। ये तीनों एक तरह से इंडिपेंडेंट बैंक्स थे, जिन्हें हम प्रेसिडेंसी बैंक भी बोलते हैं, ठीक है। तीन बैंक, बैंक ऑफ कोलकाता जिसका नेम चेंज हो गया था बाद में बैंक ऑफ बंगाल, दूसरा बैंक ऑफ बॉम्बे, तीसरा बैंक ऑफ मद्रास, ठीक है। तो ये इसका कंट्रोल एक तरह से प्राइवेट शेयर होल्डर्स के हाथ में ही था, ठीक है। और ये तीन बैंक, ठीक है, 1920 में एक तरह से ये तीनों बैंक अमलगामेट हुए, ठीक है, मतलब तीनों बैंक कंबाइन होके एक बैंक बना, ठीक है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। कब हुआ? 1920 में ये अमलगामेट हुए, ठीक है, और एक बैंक बना इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। आपने आज के टाइम पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम सुना है, ठीक है, पूरे इंडिया में उसकी कितनी सारी ब्रांचेस हैं।
ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ही इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया था उस टाइम पे, ठीक है। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का ही नेम चेंज होके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रखा गया, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या समझ में आया, bank of Bengal, bank of Bombay, bank of Madras, तीनों bank जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बनाए थे, एस्टेब्लिश किए थे, ठीक है। ये तीनों bank 1920 में, मतलब डेट है 27 जनवरी 1921, उस टाइम पे ये तीनों bank अमलगामेट होके एक bank बना, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। उस टाइम पे ये जो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया है ये central bank as well as commercial bank दोनों का ही काम करता था, ठीक है। उस टाइम पे आरबीआई नहीं बना था, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, अभी तक सेंट्रल bank नहीं था इंडिया में, ठीक है। तो यहाँ पे इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया ने ही central bank plus commercial bank का काम करते थे, ठीक है। और ये जो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया है ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कब बना, 1955 में, ये 1 जुलाई 1955 में ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बना था, ठीक है। अभी इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया हमें पता है कि कन्वर्ट हुआ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में 1 जुलाई 1955 में, बट ये bank किसकी रिकमेंडेशन पे बना, ठीक है। ये तीनों bank, bank of Bombay, bank of Bengal, bank of Madras combine हुए, अमलगामेट हुए, किसकी रिकमेंडेशन पे हुए, एडी गोरवाला कमेटी पे, ठीक है। एडी गोरवाला कमेटी की रिकमेंडेशन पे ये तीनों bank अमलगामेट होकर एक bank बना, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। तो 1921 से एक तरह से इसने सेंट्रल bank का काम किया प्लस कमर्शियल bank का भी काम किया, ठीक है। सेंट्रल bank का काम कब तक किया, जब तक सेंट्रल bank नहीं बना। सेंट्रल bank कब बना हमें पता है, 1934 में एक्ट पास हुआ, ठीक है, आरबीआई एक्ट पास हुआ नाइनटीन, आरबीआई एक्ट 1934। उसके बाद 1935 से एक तरह से आरबीआई बन गया सेंट्रल bank, तो तब तक इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया ने ही सेंट्रल bank का काम किया, ठीक है। और imperial bank of India state bank of India कब बना, 1955 में। उसी टाइम पे एक तरह से ये जो bank है नेशनलाइज हुआ। पहले इसका जो कंट्रोल था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का, ये प्राइवेट शेयर होल्डर्स के हाथ में था, ठीक है। नेशनलाइज का मतलब कंट्रोल गवर्नमेंट के हाथ में कब आया, ठीक है, जब Imperial Bank of India State Bank of India में कन्वर्ट हुआ, उस टाइम पे ही 1955 में ही ये Imperial Bank of India nationalise हुआ, ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बना, इसका सारा का सारा कंट्रोल किसके पास आया? गवर्नमेंट के पास आया, ठीक है। उसके बाद स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपने सेवन एसोसिएट बैंक बनाए 1959 में, ठीक है। अभी हमें पता है कि ये जो तीन प्रेसिडेंशियल बैंक्स हैं, Bank of Bombay, Bank of Bengal, Bank of Madras, तीनों प्रेसिडेंशियल बैंक 1921 में मर्ज होके एक सिंगल बैंक बना, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, जिसका एक तरह से पूरा का पूरा कंट्रोल 80% तक कंट्रोल किसके पास था? प्राइवेट ओनर्स के पास था, ठीक है। एक तरह से जो प्रेसिडेंसी बैंक के ऑनर्स थे वही इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के ऑनर्स बने, ठीक है। अभी हमें पता है इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया किसकी रिकमेंडेशन पे बना? एडी गोरवाला कमेटी के रिकमेंडेशन पे बना, ठीक है। प्लस और किसकी वजह से बना? एक तरह से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डिसीजन ये लिया कि एक सेंट्रल बैंक होना चाहिए। किसके इन्फ्लुएंस में आके किया? एक बुक आई थी जे एम कीन्स की, 1912 में ये बुक आई थी, इंडियन करेंसी एंड फाइनेंस, ठीक है। ये याद रखना है, ये क्वेश्चन आ जाता है UGC NET commerce में। इंडियन करेंसी एंड फाइनेंस 1912 में ये बुक आई थी जे एन कीन्स की, ठीक है। वहां पे इस बुक में उन्होंने लिखा था कि एक तरह से सेंट्रल बैंक होना चाहिए, ठीक है। तो ये बुक के इन्फ्लुएंस में आके उन्होंने ये तीनों प्रेसिडेंशियल बैंक्स को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया में मर्ज किया और इसे एक तरह से सेंट्रल बैंक की तरह बनाया, ठीक है। सेंट्रल बैंक की तरह ये काम करता था, ठीक है। RBI, Reserve Bank of India form होने से पहले जितने भी सेंट्रल बैंक के फंक्शंस थे वो कौन परफॉर्म करता था? हमारा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया ही करता था, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कब बना? 1934 में एक्ट पास हुआ। 1935 से आरबीआई ने एक तरह से पूरा सेंट्रल बैंक का कंट्रोल ले लिया, मतलब पूरे पावर्स ले लिए, वही सेंट्रल बैंक बना। उससे पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया ही सेंट्रल बैंक का काम करता था, ठीक है, plus as well as commercial bank का भी काम करता था, ठीक है। जब आरबीआई ने सेंट्रल बैंक की सारी एक तरह से पावर्स ले ली, ड्यूटीज ले ली, उसके बाद इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया ने सिर्फ कमर्शियल बैंक के ही फंक्शंस परफॉर्म किए, ठीक है।
अभी उसके बाद एक तरह से 1921 के बाद इंपीरियल bank ऑफ इंडिया बना, वही सारा कुछ देख रहा था। बट 1926 में 1926 में एक कमीशन बना, हिल्टन यंग कमीशन, ठीक है, जो एक तरह से उन्होंने आइडिया दिया कि एक सेपरेट सेंट्रल bank होना चाहिए for carry out all the functions of central bank. एक सेपरेट सेंट्रल bank होना चाहिए, क्योंकि इंपीरियल bank किसका काम कर रहा था, सेंट्रल bank का भी काम कर रहा था, प्लस कमर्शियल bank का भी काम कर रहा था वो, ठीक है। बट हिल्टन यंग कमीशन ने रिकमेंड किया कि एक सेपरेट सेंट्रल bank होना चाहिए। हिल्टन यंग कमीशन कब बना, 1926 में ये कमीशन बना, ठीक है। तो बहुत सारे ड्राफ्ट्स पास किए गए, ठीक है, बहुत सारे ड्राफ्ट्स पास किए गए। उसके बाद एक फाइनल ड्राफ्ट पास किया गया जो एक बिल बना, ठीक है। उसके बाद एक्ट पास किया गया, ठीक है, आरबीआई एक्ट 1934, ठीक है। उस टाइम पे आरबीआई एक्ट 1934 फाइनल हुआ, ठीक है। और फिर उसके बाद reserve bank of India setup हुआ 1935 से, जिसने पूरा का पूरा सेंट्रल bank का भागदौड़ संभाला, ठीक है। फिर इंपीरियल bank से जितने भी सेंट्रल bank के फंक्शंस थे वो सीज कर लिए गए, ठीक है। वो उसके बाद सिर्फ कमर्शियल bank का ही काम करता था, ठीक है। और जितनी भी रिस्ट्रिक्शंस वगैरह थी वो सारी रिमूव कर दी गई, ठीक है। आरबीआई सेंट्रल bank बन गया 1935 से और imperial bank of India commercial bank का ही काम करता था, ठीक है। अभी आरबीआई तो बना, ठीक है, रिजर्व bank ऑफ इंडिया बना, बट इसका मतलब ये नहीं है कि ये सारा, इसका सारा का सारा कंट्रोल गवर्नमेंट के पास था, नहीं। आरबीआई सेट हुआ, सेंट्रल bank बना, बट ये नेशनलाइज नहीं हुआ था उस टाइम पे। 1935 में reserve bank of India central bank बना, बट इसका कंट्रोल उस टाइम पे प्राइवेट ओन था, प्राइवेटली ओन था, प्राइवेट ऑनर्स थे इसके, ठीक है। गवर्नमेंट के पास इसका कंट्रोल 100% नहीं था, ठीक है। उसके बाद जैसे जैसे Banking फैसिलिटीज एक्सपैंड करनी थी, ठीक है, लार्ज स्केल पे, तो रूरल अर्बन एरियाज में Banking फैसिलिटीज पहुंचानी थी, तो एक रूरल क्रेडिट सर्वे कमेटी बनाई गई, जिनके रिकमेंडेशन पे उन्होंने रिकमेंड किया कि wholly owned government commercial banks होने चाहिए, ठीक है। उससे पहले 1949 में आरबीआई जो है वो नेशनलाइज हो गया था। आरबीआई को फुल्ली 100% गवर्नमेंट ने ओन कर लिया था 1949 में, ठीक है। वो हम पूरा आरबीआई की वीडियो में करेंगे, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का पूरा एक तरह से वीडियो हम लेके आएँगे इसके बाद, ठीक है। Next video reserve bank of India का ही होगा, उसमें हम पूरा पढ़ेंगे, ठीक है, आरबीआई के बारे में। अभी नाइन, इससे पहले रूरल क्रेडिट सर्वे कमेटी से पहले आरबीआई 1949 में एक तरह से नेशनलाइज हो गया था। अभी इन्होंने रिकमेंड किया कि wholly government owned commercial bank India में होने चाहिए, तो उनकी रिकमेंडेशन पे imperial bank of India nationalise हुआ। ये एक तरह से फर्स्ट कमर्शियल बैंक था जो नेशनलाइज हुआ, ठीक है। नेशनलाइज का मतलब क्या है, 100% कंट्रोल गवर्नमेंट के हाथ में आ गया, ठीक है। कब हुआ? 1955 में हुआ। 1955 में ही imperial bank of India convert हुआ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, मतलब नाम चेंज हो गया, ठीक है। State of bank, state bank of India के नाम से ही उसे जाना जाता है आज के टाइम पे, ठीक है। करंटली एक तरह से SBI largest public sector bank है इंडिया में, ठीक है। भी कुछ और छोटी-छोटी बातें हैं जो हिस्ट्री के बारे में है, ठीक है, कि फर्स्ट बैंक जो इंडियंस ने मैनेज किया ओध कमर्शियल बैंक, ठीक है, जो 1881 में एस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है। उसके बाद पंजाब नेशनल बैंक एस्टेब्लिश हुआ 1894 में, ठीक है। उसके बाद स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट हुआ 1906 में, जिसने एनकरेज किया कि number of commercial bank form होने चाहिए। बट उस टाइम पे बैंकिंग क्राइसिस आ गए 1913 से 1917 के बीच में, जहाँ पे 588 बैंक्स जो है वो फेल हुए वेरियस स्टेट्स में, बहुत सारे स्टेट्स में 588 बैंक्स जो है फेल हुए उस डिकेड में, ठीक है। तो वहाँ पे एक तरह से थोड़ा सा पता चल गया था कि हाँ, बैंकिंग कमर्शियल बैंक्स को कंट्रोल करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए भी कुछ होना चाहिए। तो वहाँ पे बैंकिंग कंपनीज एक्ट जो है वो पास हुआ उसके बाद फरवरी 1949 में, ठीक है, जो अमेंड हुआ, ठीक है, बहुत बार। उसके बाद बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 बना, जो एक तरह से बैंकिंग सिस्टम को रेगुलेट करता था, एक तरह से लीगल फ्रेमवर्क बना रेगुलेट करने के लिए कमर्शियल बैंक्स के लिए। और कौन एक तरह से किसके अंडर आता है ये, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंडर ही ये आता है, ठीक है।
बट जो कमर्शियल bank के लिए लीगल फ्रेमवर्क रेगुलेट कंट्रोल करने के लिए Banking रेगुलेशन एक्ट 1949 बना, ठीक है। तो ये कुछ छोटी छोटी बातें हैं जो आपने याद रखनी है, ठीक है। बेसिकली स्वदेशी मूवमेंट आपने याद रखना है यहाँ से और Banking रेगुलेशन एक्ट याद रखना है। उसके बाद अभी नाइनटीन फोर्टी नाइन हो गया, ठीक है, जहां पे 1949 में reserve bank of India nationalise हुआ, प्लस Banking रेगुलेशन एक्ट बना। उसके बाद imperial bank of India, state bank of India बना 1955 में, ठीक है। और उसके बाद एक तरह से उस टाइम पे 1955 में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पहला bank था जो नेशनलाइज हुआ। बट अगर हम Banking सेक्टर की बात करें, ठीक है, क्वेश्चन आता है कि Banking सेक्टर कब नेशनलाइज हुआ, तो वहां पे उस टाइम पे 1955 में तो सिर्फ एक bank ही, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ही नेशनलाइज हुआ था, ठीक है। बट 1969 में, ईयर याद रखना है, 1969 में टोटल 14 बैंक्स जो हैं, ठीक है, वो नेशनलाइज हुए। 1969 में 14 बैंक्स जो हैं वो नेशनलाइज हुए। उसके बाद 1980 में 6 बैंक्स नेशनलाइज हुए, ठीक है। नेशनलाइज का मतलब गवर्नमेंट के अंडर सारा कंट्रोल आया, ठीक है। तो अगर Banking सेक्टर की बात आए कि Banking सेक्टर कब नेशनलाइज हुए, तो बताना है आपने 1969 में नेशनलाइज हुआ। अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का पूछे तो 1955। Banking सेक्टर की अगर बात की जाए तो Banking सेक्टर 1969 में नेशनलाइज हुए, ठीक है। वहां पे 1969 में 14 बैंक्स जो है वो नेशनलाइज हुए, जिसमें हमारा Punjab national bank, union bank of India, Canara bank, bank of India, central bank of India. ये central bank of India commercial bank का ही नाम है, ठीक है। UCO bank of India, United bank of India, Indian overseas, Allahabad, Dena bank, bank of Maharashtra, syndicate bank, Indian bank, bank of Baroda, ठीक है। ये सारे bank 1969 में नेशनलाइज हुए। अभी ये जो 1969 में नेशनलाइजेशन हुआ, ये आ, किसने डिसाइड किया था? उस टाइम पे हमारी प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा गांधी, ठीक है। इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर थे और फाइनेंस मिनिस्टर दोनों ने मिलके ये डिसाइड किया था कि जो 14 लार्जेस्ट प्राइवेट बैंक्स हैं इंडिया में, ठीक है, कंट्री में 14 लार्जेस्ट प्राइवेट बैंक्स को नेशनलाइज कर लिया जाए, ठीक है। तो 1969 में उस टाइम पे उन्होंने 14 लार्जेस्ट प्राइवेट बैंक्स को नेशनलाइज किया, ठीक है। तो अगर हम बात करें Banking सेक्टर कब नेशनलाइज हुआ, 1969 में, ठीक है। एक और क्वेश्चन आता है Insurance सेक्टर के बारे में। Insurance सेक्टर कब नेशनलाइज हुआ, 1956 में, ठीक है। फर्स्ट bank नेशनलाइज कब हुआ? Commercial bank, state bank of India 1955 में। उसके बाद अगले साल ही Insurance सेक्टर नेशनलाइज हुआ, ठीक है। अगर पूरे Banking सेक्टर की बात की गई तो Banking सेक्टर कब नेशनलाइज हुआ? 1969 में, ठीक है। अभी Insurance सेक्टर में भी दो तरह की Insurance आती है, एक तो लाइफ Insurance, दूसरी जनरल, ठीक है। तो लाइफ Insurance की जहां पे बात की गई या वैसे ही कुछ ना लिखा हो तो Insurance सेक्टर बस लिखा हो तो 1956 में, ठीक है। Life insurance corporation of India 1956 में नेशनलाइज हुआ। जनरल Insurance जो है वो 1972 में नेशनलाइज हुआ, ये आपने याद रखना है। अगर पर्टिकुलर उन्होंने बोला है कि जनरल Insurance कब नेशनलाइज हुआ तो 1972 आपने बताना है, ठीक है। और लाइफ Insurance का अगर बात की जाए 1956, और जहां पे कुछ ना लिखा हो सिर्फ Insurance सेक्टर की बात की गई हो वहां पे 1956 में Insurance सेक्टर नेशनलाइज हुआ। Banking सेक्टर कब नेशनलाइज हुआ? 1969 में, ठीक है। 2019 में इसे 50 साल हो गए हैं, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बताया 1980 में, ठीक है, और 6 bank जो है वो नेशनलाइज हुए, ठीक है, जिसका पूरा कंट्रोल गवर्नमेंट ने ले लिया, ठीक है। एक तरह से 90% of all banks were controlled by government उस टाइम पे। Andhra bank, new bank of India, Vijaya bank, corporation bank, oriental bank of commerce, Punjab and Sind bank, ये बैंक्स थे 6 bank जो 1980 में नेशनलाइज किए गए, ठीक है। उसके बाद भी अभी 2020 में, 2019 में कुछ बैंक्स जो हैं वो अमलगामेट हुए हैं, ठीक है। जैसे विजया bank और देना bank, ठीक है, ये मर्ज हो गए दोनों bank. आपने सुना भी होगा रिसेंट टाइम्स में जो बैंक्स हैं, कुछ बैंक्स बंद होके अमलगामेट हुए, मतलब मर्ज हुए हैं बाकी बैंक्स में। United bank of India, oriental bank of commerce, ये दोनों बैंक्स मर्ज हो गए पंजाब नेशनल bank में। सिंडिकेट bank मर्ज हो गया केनरा bank में। विजया और देना bank मर्ज हो गए bank ऑफ बड़ौदा में। इलाहाबाद bank Indian bank में मर्ज हुआ। Andhra bank corporation bank merge हुई यूनियन bank ऑफ इंडिया में, ठीक है। और ये उनके हेडक्वार्टर्स हैं। ये डाटा है, ये वैसे तो चलो पर्टिकुलर नेम्स वगैरह नहीं आते किसी भी आ, किसी भी कोर्स में, ठीक है, बट फिर भी आपने अपने माइंड में या, या, रखना है कि 2020 में कुछ बैंक्स जो हैं वो अमलगामेट हुए हैं, ठीक है।
नाउ अगर हम कंक्लूड करें तो एक तरह से 1912 में, ठीक है, एक बुक आई थी किसकी, जे एम कीन्स की, इंडियन करेंसी एंड फाइनेंस, जिसके इन्फ्लुएंस में आके एक तरह से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया ने सोचा कि एक सेंट्रल bank होना चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद 1921 में तीनों प्रेसिडेंशियल बैंक्स जो हैं वो अमलगामेट होके एक bank बना, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, जो सेंट्रल bank और कमर्शियल bank दोनों का ही काम करता था, ठीक है। उसके बाद एक 1926 में हिल्टन यंग कमीशन बना, ठीक है, जिसके रिकमेंडेशन पे एक तरह से 1934 में आरबीआई एक्ट पास हुआ, ठीक है, और 1935 से आरबीआई ने सेंट्रल bank का काम करना शुरू कर दिया, ठीक है। और उसके बाद आरबीआई अभी क्या 1949 तक आरबीआई प्राइवेटली ओन्ड था, ठीक है। आरबीआई कब नेशनलाइज हुआ है? 1949 में, ठीक है। और उसी साल बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट भी पास हुआ, ठीक है। उसके बाद 1955 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नेम चेंज करके एसबीआई रखा गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, और उसी साल एसबीआई क्या हुआ, नेशनलाइज हुआ, ठीक है, फर्स्ट bank, ठीक है, जो नेशनलाइज हुआ। और उसके बाद 1956 में हमें पता है इंश्योरेंस सेक्टर नेशनलाइज हुआ, ठीक है। और 1969 में 14 commercial bank, major commercial bank nationalise हुए। एक तरह से अगर क्वेश्चन आए बैंकिंग सेक्टर कब नेशनलाइज हुआ, 1969 में हुआ, ठीक है। उसके बाद इंश्योरेंस हमें पता है, एक लाइफ इंश्योरेंस, ठीक है, और दूसरी जनरल इंश्योरेंस होती है, ठीक है। 1956 में लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन जो है वो नेशनलाइज हुआ, ठीक है, और 1972 में जनरल इंश्योरेंस जो है नेशनलाइज हुआ, ठीक है। उसके बाद 1980 में सिक्स मेजर बैंक्स जो है वो नेशनलाइज हुए, ठीक है। टोटल एक तरह से कितने bank नेशनलाइज हुए, 20 में मेजर बैंक्स जो है नेशनलाइज हुए, ठीक है। 14 1969 में हुए और 6 1980 में हुए, ठीक है। उसके बाद 2020 में अभी रिसेंटली, ठीक है, कुछ बैंक्स जो है अमलगामेट हुए हैं, ठीक है। और ये एक तरह से समरी थी, पूरी वीडियो में हमने क्या हिस्ट्री के बारे में पढ़ा बैंकिंग की, ठीक है। तो I think आपके लिए ये हेल्पफुल रही होगी वीडियो। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है please like, comment, share and subscribe Learning Spot By Mehak.